नमस्कार मित्रो, साहित्य मित्र चैनल मा आपनू हार्दिक स्वागत छे आजे हुँ एक नवा टोपिक साथे तमारी समक्स हाजर थयो छू मित्रो, साहित्य मित्र चैनल ने आप सवप्रथम तो सब्सक्राइब करी दो अने लाइक, सेर, सब्सक्राइब करवानू पन बुलताने अने सब्सक्राइब करी ने बाजुमा बेल आइकन आपेलू छे एमा ओल करी दो, एटले आवनारा दरेक वीडियो तमने मली रहे आजे आपने गुजराती व्याकरण माथी एक टोपिक बनीश्यू जे आणों पुपिक नू नाम छे विशेशन, एनी व्याक्या छे विशेशन एटले नामना अर्थमा वदारो करनार सब्द ने विशेशन कहेचे अने विशेशन जे नामना अर्थमा वदारो करे ते नामने विशेश्य कहेचे येटले के नामना अर्थमा वदारो करनार सब्द ने विशेशन कहेचे येनु एक आपने उदारन जोईशू मे खातो ते लाडू मोटो हतो आमा तमे त्यान्थी आ वाक्य जो अने दरेक सब्द जुधा पाली ने जो तो आमा लाडू ए नाम चे एटले के विशेशन चे विशेश्या चे शोरी लाडू ए विशेश्या चे अने मोटो ए विशेशन चे मोटो विशेशन अने विशेश्या लाडू अवे तमे जोई शको चे लाडू के वो चे तो के मोटो चे एटले के विशेशन ना अर्थमा वदारो करनार सब्द मोटोब ए विशेशन गणाई समझी गया कोई प्रेश्ण न होए तो मने कॉमेंट मा जणाव जो हवे विशेशन ना प्रकारो केटला छे ए आपने जोईए तो विशेशन ना टोटल छो प्रकार छे प्रकार गुण वाचक विशेशन बी जो परिमान वाचक विशेशन त्री जो संख्य वाचक विशेशन चो तो सार्वनामिक विशेशन पांच मो क्रिया वाचक विशेशन छट तो नामिक विशेशन तो सवती प्याला गूण वाचक विशेशन विशे बनेश्यू एनो अर्थ जोईए नामनो गूण बतावी तेना अर्थमा वधारो करे तेने गूण वाचक विशेशन कहे चे टुंक मा जे विशेश एटलेके नामनो गूण बतावी एमा वधारो करे ए विशेशन ने गूण वाचक विशेशन कहे चे एक उधान जोईए एना सब्दो जोईए साचू, खोटू, तिकू, सुन्दर, कडवू आ बदा गूणों चे साचू, मानस नो गूण चे, खोटू, एपण मानस नो गूण चे, तिकू, आपने कई जोशन करता होई तो, तिकू पण लागे ए चोकरी, शोक्रानो गुन, सुंदर, सुन्दर, कड़ू, ए पण, जैम, लिम्डवो, कड़ूओ, छे, तो लिम्डानो गुन, कड़वाश ए एन गुन चे, तो गुनवाचक विशेश्चन, पछि आगल, कदरूपू, मदूर, नबूडू, ए बदा, गुनों चे, एक उधान जोईए सुन्दर चित्र बिजु मदूर गित तो चित्र के उचे सुन्दर तो चित्र नो गूण सुन्दर ता छे जारे बिजु जोईए मदूर गित गीत के हुँ छे मदूर एटले के कानने आनंद आपे छे मदूर मदूरप आपे छे एटले गीत नो गूण मदूर ए आनो गूण छे एटले आ मदूर पची सुन्दर ए गूण वाचक विशेशन ना सब्दो छे बीजो प्रकार परिमाण वाचक विशेशन येनो अर्थ जोईए नामना अर्थ मां माप परिमाण बतावी विशेशतामा वधारो करे त्याने परिमाण वाचक विशेशन कहे छे परिमाण येनो अर्थ आपड़े प्याला समझे लही परिमाण येटले के कोई च्वक्कस माप परिमाण कोई सब्द मा आपने एवु लागे के आनु माप दर्षावे चे आनु परिमाण दर्षावे चे तो एने आपने परिमाण वाचाक विशेशनती उड़िखीश्यू थोडू, गणू, आतलू, आवडू, बहु, जरा, अल्प, जो अल्प, एदले थोडा माती थोडू, आ एक माप दर्षावे चे पसी गणू, एदले गणू बदू, आपन एक माप दर्षावे चे आवा सब्दो तमने देखाए तो तरत आँखो बंद करीने कैद देवानू क आ परिमान वाचक विशेशन छे, थोडू, अनाज, अनाज ए विशेश्या छे, जरे थोडू, ए, हवे अनाज केरलू छे, थोडू, तो अनाज नू परिमान, अत्वा माप दर्षावे चे थोडू, एले थोडू ए परिमान वाचक विशेशन नू एक सब्दा छे, जरा, म अने मीठू ओचू पड़ियु है तो एम कहिए छी के जरा मीठू आपोने तो मीठू ए विशेश चे जरा ए एनू माप दर्शावे छे मीठानू एकले ए परिमान वाचक विशेशन बने छे आगणनो प्रकार जोईए संख्या वाचक विशेशन आए एकदम सरवड औने जल्दे दी तमने समझन पड़े एवो प्रकार छे संख्या वाचक विशेशन जैके जैमान संख्या दर्शावी होए ए संख्या वाचक नामना अर्थमा संख्य बतावी विशेषतामा वधारो करे त्याने संख्य बाचक विशेषन कहे छे 1,2,3 वगेरे आना ती आगर पन 7,10,50 गमेते पन जेमा संख्य बतावे ये संख्य बाचक विशेषन पछी पहलू, बीजू, त्रीजू वगेरे आपन संख्या वाचक विशेशन बने चे उदार एक चार विद्यार थियो चार ए संख्या बतावे चे अने विद्यार थियो ए नाम चे एलेके विशेश्य चे जहरे चार ए संख्या वाचक विशेशन बनावे चे एक राजा राजा ए नाम चे एक ए संख्या बतावे चे एटले एक राजा ए संख्या वाचक विशेशन बने चे सार्व नामिक विशेशन आ विशेशन ने जरा ध्यानती समझ्यो एन वर्थ नामना अर्थमा चोकसाई सर्व नाम विशेशन तरीके वप्राए तेने सार्व नामिक विशेशन कहे चे आउ, जे, ते, जेउ, पेला, तेउ, सु, केउ, आवा बदो सब्दो सार्व नामिक विशेशन मा वप्राथा होई चे हवे, तमे समझो, सार्व नामिक, सर्व नाम विशेशन बनेलू चे अवे, जे, ते, पेला, तेवो, आ, प्रथम पूरुस छोडी ने, आगण ना, जे, टुंक मा, सार्व नामिक विशेशन इटले, सर्व नाम वपर्दी बनेलो चे दाखला तरीके, मा रो नाम केतन छे, तो विजा कोई व्यकती ने युव, क्या हूँ अचे तो युव कैसे, के ते, केतन छे, एटले, ते, सर्व नाम नो ऊपियोग कर मदेलो उपियो नाम चे તો आवા સબ્દ જે વાક્યમંં ઉપયોગ થાય એને સારવ નામીક વિશએશન કહે आवू, जे ते, जेवू, पेला, तेवो, सु, क्यावू, आवा सर्व नामों वप्राया होए एने सार्व नामिक विशेशन कहवा होए अवे क्रिया वाचक विशेशन एडले के जैमा क्रिया होए क्रिया दर्श्यावी होए एवा विशेशन ने क्रिया वाचक विशेशन यहनों वर्थ जोई लईए क्रियाना अर्थमा वधारों करे तेमां क्रियाना आमा आवेजे आमा जोईए तो यहना सब्दों जोईए पहला रमतो दोडतो कुदतो वरसतो येटले दाखला दरी के हुँ क्रिकेट रमतो हतो तो रमतो ये मारी क्रिया दर्शावेचे पची हुँ सवारे भ्याला उठीने दोडतो हतो अथवा दोड़ू छू तो दोड़वानी जे प्रक्रिया चे ये क्रिया दर्शावेचे गैक भनी रहु हुआ एवी घटना दर्शी आवे छे एटले कि परीया छे आवा सब्दो रमतो दोड तो कुटतो वरस्तो नाचतो आवा सब्दो करीया दर्श्यावे छे अने आवा विशेशन ने क्रिया वाचक विशेशन कहवा माँ आवे छे उधाहन जोई રહન રમે છે તો રમ્ં એ ક્રીયા છે તો આ ક્રિયા વાજન બને છે रोहन ए नाम चे बी जो हुँं मोडी उठी तो उठ्वु एक क्रिया चे पन मोडी उठी हुँं मोडी उठी अम उठ्वु एक क्रिया दर्श्यावे चे एटले आ क्रिया वाचक विशेशन बने चे नामिक विशेशन एनो वर्त जोहली है जे नामने प्रत्ते लगावी बनावेला विशेशन होए तेने नामिक विशेशन कहवाये छे एना उदारां आ, आई, इक, आडू वगेरे एटले के नामनी पाचल सब्दो आपने वापर्ता होईये छे एनी वाच्चे उदारां हिंदूस्तान प्लस ई बराबर हिंदूस्तानी खाली हिंदूस्तान हतु एनी पाचल मोटो ई लगावी दिदो यटले हिंदूस्तानी बनी गई आने नामिक विशेशन कहवाये બીજુ ઉદારણ છે માણસ પ્લસ આઈ એટલે બરાબર માણસ આઈ માણસ ને આઈ પ્રત્ય લગાવી દિદો આઈ નામિક લગાવી દિદું એટલે માણસ આઈ બની ગયો આ નામિક અહીં પૂરો થાય છે જો તમને મારો વીડીઓ ગમે હોય તો ડોન્ટ ફાર્ગેટ ટો લાઇ